नमस्ते छात्रों, मैं श्री गायकवाड़ आर्यल, ज्ञानसमृद्ध दिशा चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत। आज हम कक्षा 10वीं का पाठ दसवां ठेस, जो पूरक पठन के रूप में यहाँ पर दिया हुआ है, जिसके रचनाकार है फणीश्वरनाथ रेणु जी, इस पाठ का अध्ययन करने वाले हैं। ये फणीश्वर फणीश्वरनाथ रेणु जी जो है, इनका जन्म हुआ है 1921 में पूर्णिया, जो बिहार से है, और उनकी मृत्यु है 1977 में। हिंदी कथाधारा का रूप बदलने वाले फणीश्वरनाथ रेणु जी जो है, आजादी के बाद प्रेमचंद जी की संज्ञा दी जाती है उन्हें। उनकी कहानियां और उपन्यासों में आंचलिक मतलब क्षेत्रीय जीवन की धुन, गंध, लय, ताल और सुर सुंदरता, कुरूपता स्पष्ट दिखाई पड़ती हैं। आपकी भाषा शैली में एक जादुई असर मिलता है। कुछ कृतियां हैं आपकी, मतलब लेखक की, वो कौन सी है? मैला आंचल, परि परिकथा, जुलूस जो उपन्यास के रूप में है, एक आदिम रात्रि की महक जो ठुमरी, अच्छे अच्छे आदमी जो कथा संग्रह है, रून जल धन जल, नेपाली क्रांति कथा जो रिपोर्ताज रिपोर्ताज पर आधारित है। ये जो पाठ है, इस पाठ में आंचलिक कहानी बिहार के ग्रामीण जीवन पर आधारित है। इस कहानी के माध्यम से कथाकार ने ग्रामीण जीवन, सामाजिक संबंध, कारीगरी, कारीगरों के स्वाभिमान आदि को बड़े सुंदर ढंग से चित्रित करने का प्रयास किया है। छात्रों, कलाकार की कोई जाति नहीं होती, कलाकार का कोई धर्म नहीं होता, कलाकार का कोई वर्ग नहीं होता। जो कलाकार होते हैं, कारीगर होते हैं, वो सबके होते हैं और सब उनके होते हैं। वो जो अपनी कला है, वो कला पर हमेशा स्वाभिमान रखते हैं, उन्हें अपनी कला पर अभिमान होता है और वो स्वाभिमान का मूल्य जानते हैं, समझते हैं और अपनी कला के लिए वो स्वाभिमान का हमेशा रक्षा करने के लिए तत्पर रहना चाहते हैं। जब उसके स्वाभिमान पर आघात होता है तो उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। इस कहानी में सिरचन नामक जो ग्रामीण कलाकार है, गांव का कलाकार है, उसका वर्णन किया गया है। वो जो ग्रामीण कलाकार है, घासों से, घास मतलब गवत, उसे मराठी में हम गवत कहते हैं, घासों से कुछ चीजें बनाता है, जैसे शीतल पाटी यानी कि चटाई, जो चीख मतलब जो पर्दे होते हैं बनाए हुए बाँस के तीलियों के, वो शतरंज के मोड़े बैठने के लिए स्टूल जैसे वो, भूसी चुन्नी रखने के लिए मूंज की रस्सी के बड़े बड़े जाले, ताल के सूखे पत्तों की छतरी टोपी आदि उपयोगी वस्तु बनाता है। ये वस्तु बनाकर वो अपनी आजीविका कमाता है। स्वाभिमानी होने के कारण वो हर परिस्थिति में अपने स्वाभिमान की रक्षा करता है। यहाँ पर देखते हैं सिरचन, जो एक ग्रामीण कारीगर है, उसका एक बर्ताव, उसका स्वाभिमान, उसका अभिमान, उसकी जो कला है उस कला में कैसा निपुण है। देखते हैं ठेस। ठेस का मतलब इस पाठ के अनुसार एक दुखी। ठेस तो चलते चलते हमें ठोकर लग जाती है ना, उसे भी कहते हैं। हमारे पाँव की उंगलियों को जख्म होती है तो उसे भी कहते हैं। लेकिन ये जो ठेस है, एक कलाकार के दिल को ठेस होती है। ये कलाकार के मन को, दिल को ठेस पहुँचती है, उस पर आधारित ये पाठ पूरा पठान ठेस।
छात्रों, इस पाठ का जो नायक है मुख्य, उसका नाम है सिरचन। एक जमाने में अपनी कारीगरी में मशहूर सिरचन, लेकिन आज उसके हालात थोड़े अलग है, लोगों की सोच उसके बारे में अलग है। खेती बाड़ी के समय में गाँव के किसान सिरचन की गिनती नहीं करते। ये सिरचन जो है एक कारीगर है और खेती बाड़ी जब काम होते हैं तब उसकी किसी को ध्यान आता नहीं। क्यों? लोग उसे बेकार ही नहीं बेगार समझते हैं, इसलिए खेत खलिहान की मजदूरी के लिए कोई नहीं बुलाने जाता है सिरचन को। क्या होगा उसको बुलाकर? दूसरे मजदूर खेत पहुंचकर एक तिहाई मतलब एक तृतीयांश काम कर चुकेंगे, तब कहीं सिरचन राय हाथ में खुरपी डुलाता हुआ दिखाई पड़ेगा। पगडंडी यानी कि पतला रास्ता पैदल चलने का, जो खेतों के बीच में होता है खेतों में जाने के लिए, पर तौल तौल कर पाँव रखता हुआ धीरे धीरे मुफ्त में मजदूरी देनी हो तो और बात है। यहाँ कहने का मतलब ये है कि पहले जैसा सिरचन अब काम नहीं करता, उसे लोग बेकार ही नहीं समझते, बेगार समझते। बेगार का मतलब होता है बिना मजदूरी के जबरदस्ती लिया गया काम, खाने पीने के लिए कुछ चीजें देना, व्यंजन देना और काम कर लेना। आज सिरचन को मुफ्तखोर, कामचोर और या चटोर कह ले कोई। एक समय था जब उसकी मडैया, मडैया यानी कि झोपड़ी के पास लोगों की सवारियाँ बंधी रहती। सवारियाँ मतलब आने जाने के साधन, बैलगाड़ी, घोड़ा गाड़ी, जो मोटर गाड़ी होती वो।
बंदी रहती। उसे लोग पूछते ही नहीं थे, उसकी खुशामद भी करते, कहते थे, अरे सिरचन भाई, अब तो तुम्हारे ही हाथ में कारीगरी रह गई है सारे इलाके में। एक दिन का समय निकाल कर चलो, बड़े भैया की चिट्ठी आई है शहर से, सिरचन से एक जोड़ा चीक बनवा कर भेज दो। अब लेखक कहते, मुझे याद है मेरी माँ जब कभी सिरचन को बुलाने के लिए कहती तो तो मैं पहले ही पूछ लेता माँ से, क्या भोग क्या क्या लगेगा, मतलब सिरचन आने के बाद उसे खाने के लिए क्या क्या दिया जाएगा। माँ हंसकर कहती है, जा जा बे, बेचारा मेरे काम में पूजा भोग की बात नहीं उठाता कभी। पड़ोसी गांव के पंचानन चौधरी के छोटे लड़के को एक बार मेरे सामने ही बेपानी कर दिया था सिरचन ने। बेपानी मतलब बेइज्जत, अपमानित। क्या कहा था पंचानन चौधरी के छोटे लड़के को अपमान करते हुए, क्या कहा था? तुम्हारी भाभी नाखून से खाट कर, नाखून से खाट कर मतलब थोड़ा सा तरकारी परोसती है, तरकारी नहीं कि खाने की सब्जी, परोसना नहीं कि खाने के लिए थाली में डाल <clears throat> डाले जाना। और इमली का रस डालकर कढ़ी तो हम मामूल लोगों की घरवालियां बनाती है, तुम्हारी भाभी ने कहाँ से बनाना सीखी है? ऐसा अपमान करा था पंचानन चौधरी के छोटे लड़के के साथ। इसलिए मैं सिरचन को बुलाने के पहले मां से पूछ लेता। सिरचन को देखते ही मां हुलस कर कहते, हुलस कर यानी हर्ष से, आनंद से, खुशी से हुलस कर कहती, आओ सिरचन, आज नेनू मत रही थी। नेनू यानी कि हम उसे क्या कहेंगे, आ, मक्खन, उसे हम मराठी में लोनी कहते हैं, मक्खन, मतना यानी कि घुसड़ने रही थी तो तुम्हारी याद आई। घी की खकोरन, खकोरन का मतलब है नेनू को गर्म करने के बाद जो बर्तन में जो भूरे रंग का जो बची परत रहती है ना नीचे, वो, वो कहते हैं कि तुमको जो खकोरन के साथ चूड़ा, चूड़ा यानी कि पोहा तुमको बहुत पसंद है ना। और बड़ी बेटी ने ससुराल से संवाद भेजा है, उसकी ननंद रूठी हुई है मोथी की शीतल पाटी के लिए। मोथी एक प्रकार की घास, घास का मतलब गवत, जिससे चीजें बनाई जाती है, ऐसी घास। शीतल पाटी का मतलब है चटाई बनाने की। तो कहते हैं देखो आज मैं नैनू मत रही थी, और दूसरी बात ये कि बड़ी बेटी जो है उसके ससुराल से संवाद भी आया है, चिट्ठी आई है और उसने कहा कि मेरी ननद को एक मोती की शीतल पाटी चाहिए। सिरचन अपनी पनियानी, पनियानी के जुबान को पानी आना खाने के लालच में, अपनी पनियानी जीभ को संभाल कर हंसता और कहता है लेखक की माँ से, घी की सौंधी सुन, <clears throat> सुगंध सुनकर ही आ रहा हो काकी, नहीं तो इस शादी ब्याह के मौसम में दम मारने की छुट्टी कहाँ मिलती है। दम मारने की यानी कि आराम करने की छुट्टी कहाँ मिलती है।
यहाँ सिरचन जाति का कारीगर है। मैंने घंटों बैठकर उसके काम करने के ढंग को देखा है। एक एक मोथी, मोथी यानी कि घास की एक जाति, और पटेर, पटेर भी एक घास की जाति है, एक प्रकार है। मोथी और पटेर को हाथ में लेकर बड़े जतन से, जतन का मतलब सावधानी से उसकी कुच्ची बनाता है। मतलब रंग देने के लिए जो थोड़ा सा बनाते हैं ना कमटी से, उसे कहते हैं कुच्ची। फिर कुच्चियों को रंगने से लेकर सुतली सुलझाने में पूरा दिन समाप्त। काम करते करते उसकी तन्मयता, जो मगन होकर लगनता से <clears throat> ध्यान लगाकर जो काम करता हो, काम करते करते उसकी तन्मयता में जरा भी बाधा पड़ी तो गेहूं सांप की तरफ फुंकार उठता है। फिर किसी दूसरे दिन करवा दीजिए लीजिए काम। सिरचन मुंहचोर है, काम चोर नहीं। मुंह चोर यानी के मुंह फट, मुंह पर तुरंत जवाब देने वाला। बिना मजदूरी के पेट भर भात पर काम करने वाला कारीगर। दूध में मिठाई को <clears throat> कोई मिठाई न मिले तो कोई बात नहीं, किंतु बात में जरा भी झाला, झालाने को मन को चुभने वाली बात, तीखापन, या उसे हम मराठी में कहते हैं टोचून बोलने, वाकड़े तिकड़े बोलने, टोमन मारने, ऐसे जरा भी झाला वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, मतलब सहता नहीं है। सिरचन को लोग चटोर भी समझते हैं। तली बघारी हुई तरकारी, बघारी मतलब फोडणी दिलेली भाजी, <clears throat> फोडणी देऊन, दही की कढ़ी, मलाई वाला दूध, इन सब का प्रबंध कर लो पहले, तब सिरचन को बुलाओ, धूम हिलाता हुआ हाजिर हो जाएगा। खाने पीने में चिकनाई की कमी हुई कि काम की सारी चिकनाई खत्म। आधा काम रखकर उठ खड़ा होगा और कहेगा आज तो अब अध कपाली, अध कपाली मतलब आधा सर, आधा सर, अध कपाली दर्द से माथा टनटना रहा है, थोड़ा सा रह गया है, किसी दिन आकर पूरा कर दूंगा। किसी दिन, <clears throat> किसी दिन माने मतलब कभी नहीं। मोथी घास और पटेर की रंगीन शीतलपाटी, बांस, बांस यानी के वेळू बांबू की तीलियों की झिलमिलाती चीक, चीक यानी के जो घास के बाम्बू के जो छोटे छोटे ये बनाते हैं तीलिया और उसकी बनाई हुई जाली। <clears throat> चीक, शतरंज, ढोर के मोढ़े, मोढ़े यानी के जो घास के ही बनाए हुए बैठने के लिए स्टूल होते हैं ना, वैसे होते हैं। भूसी चुन्नी रखने के लिए मूंज की, अब यहाँ पर चुन्नी मतलब कनी, कन्या ऐसा हो तो कुछ चीजें यहाँ पर थोड़ी सी अलग से आपको लगेगी, लेकिन समझने जैसी हैं। मूंज की रस्सी के बड़े बड़े जाले और हलवाओं के लिए ताल के सूखे पत्तों की छतरी टोपी तथा इसी तरह के बहुत से काम हैं जिन्हें सिरचन के सिवा गांव में और कोई नहीं जानता। ये दूसरी बात है कि अब गांव में ऐसे कामों को बेकाम का काम समझते हैं लोग। <clears throat> बेकाम का काम जिसकी मजदूरी में अनाज या पैसों देने, पैसे देने की कोई जरूरत नहीं। पेट भर खिला दो, काम पूरा होने पर एक हाथ पुराना धुराना कपड़ा देकर विदा करो। कुछ भी नहीं कह बोलेगा, कुछ भी नहीं बोलेगा, ऐसी बात नहीं है। सिरचन को बुलाने वाला ज-, जो बुलाने वाला होता है या बुलाने वाले जो होते हैं वो जानते हैं। सिरचन बात करने में भी कार-, कारगर हैं, मतलब मुंहफट है, ताबड़तोड़ जवाब देने वाला। महाजन टोले के भज्जू महाजन की बेटी सिरचन की बात सुनकर तिलमिला उठी थी। किसकी? महाजन टोले के भज्जू महाजन की बेटी सिरचन की बात सुनकर तिलमिला उठी थी। क्या करी थी? ठहरो, मैं मां से जाकर कहती हूं इतनी बड़ी बात। बड़ी बात ही है बिटिया, बड़े लोगों की बस बात ही बड़ी होती है, नहीं तो दो तीन पटेर की पार्टियों का काम सिर्फ घेसारी। घेसारी मतलब यहाँ पर ऐसा होता है जो घेसारी का सत्तू, मतलब भुनी हुई दाल की लतरी दाल का आटा, <clears throat> जो भुनी हुई म्हणजे भाजलेल्या डाळीपासून केलेलं पीठ। खेसारी, खेसारी का सत्तू खिलाकर कोई करवाए भला, ये तुम्हारी माँ ही कर सकती है बबुनी। सिरचन ने मुस्कुराकर जवाब दिया। जाओ जाओ बताओ, तुम्हारी माँ को बताना चाहती हो ना, तुम्हारी माँ बड़ी मीठी बातें करके भुनी हुई दाल की जो आटे से कोई बनाई हुई चीज होती है वो खिलाकर ही बनवा लेती है, ऐसा दूसरा कोई करने वाला नहीं है। इस बार मेरी सबसे छोटी बहन पहली बार ससुराल जा रही थी, उसका नाम है मानू। मानू के दूल्हे ने पहली ही बड़ी भाभी को लिखा <clears throat> लिखकर चेतावनी दे दी है। क्या कहा था मानू के पति ने? मानू के साथ मिठाई, मानू के साथ मिठाई की पतीली न आए, कोई बात नहीं भाभी। तीन जोड़ी फैशनेबल छीक और पटेर की दो शीतल पार्टियों के बिना आएगी मानू तो। भाभी ने हंसते हंसते जवाब कहा, ऐसे कहा। भाभी ने हंसकर कहा, बेरंग वापस। बेरंग वापस का मतलब होता है उसी दम वापस कर देना, मतलब तुरंत बिना टिकट वापस कर देंगे। वो दामाद से कहती हैं, बड़ी भाभी ने कह दिया है, जो भी नए मेहमान हैं मानो के पति, उनसे मजाक में कहती है, अरे नई मिठाई के साथ अगर वो फैशनेबल जोड़ियाँ भेजी तो आप बेरंग वापस भेज देंगे, वैसे ही हंसते हंसते कहते था। इसलिए मानू के साथ कुछ शीतल पाटियां और चीख भेजने के लिए एक सप्ताह पहले से सिरचन को बुलाकर काम पर तैनात करवा दिया था। माँ ने कहा, देखो सिरचन, इस बार नई धोती दूंगी, असली मोहर छाप वाली धोती जिस पर सिक्का होता है वो। मन लगाकर ऐसा काम करो कि देखने वाले देखते रह जाएं। पान जैसी पतली छुरी से बांस की तीलियां और कमानियां को चिकनाता हुआ सिरचन अपने काम में लग गया। रंगीन सुतलियों में झब्बे डालकर वो छीक बुनने में बैठा। डेढ़ हाथ की बिनाई देखकर ही लोग समझ गए कि इस बार एकदम नए फैशन की चीज बन रही है। मंजली भाभी से नहीं रहा गया, पर्दे की आड़ से पीछे से बोली, पहले ऐसा जानती कि मोहर मोहर छापल धोती देने से ही ऐसी चीजें बनती है तो मैं भैया को खबर भेज देती। काम में व्यस्त सिरचन के कानों में बात पड़ गई मंजली भाभी की। बोला वो भी हंसते हंसते, किसे? मंजली भाभी को। बोला, मोहर छाप वाली धोती के साथ रेशमी कुर्ता देने पर भी ऐसी चीज नहीं बनती बहुरिया। मानो दीदी काकी की सबसे छोटी बेटी है, मानो दीदी का दूल्हा अफसर आदमी है, इसलिए मैं बना रहा हूं, ऐसा उसका कहना है। मंजली भाभी का मुंह लटक गया। सिरचन की बात सुनकर उसने कहा, सिरचन ने, कि खाली छाप वाली धोती देने से ऐसा काम नहीं बनता, कुर्ता देने से भी नहीं बनता। इसके लिए तो बस वो चाची की, जो मेरी अच्छी चाची है, वो चाची की छोटी बेटी है मानो, उसका जो लाडली बेटी है और उसका जो दूल्हा है वो भी अफसर आदमी, करके दे रहा है मुझे अच्छी चीज। मंजली भाभी का मुंह लटक गया। मेरी चाची ने फुसफुसा कर कहा, किससे बात करती है बहू? मोर छापल धोती नहीं, मुंगिया लड्डू। बेटी की विदाई के समय रोज मिठाई जो खाने को मिलेगी, देखती है ना। उसने कहा, खाली धोती नहीं है, मुंगिया लड्डू। दूसरे दिन ची की पहली पाती में सात तारे जगमगा उठे। पहले दिन जो उसने थोड़ा प्रास्ताविक काम किया था, बाद में दूसरे दिन उसने काम शुरू कर दिया। दूसरे दिन चीख की पहली पाती, पाती यानी कि पंक्ति, जो पहली लाइन ही है वो बनाई ली थी उसने, बुन ली थी, वो जगमगा उठी। सात रंग के सत भैया तारा, सात रंग के सत भैया तारा। <clears throat> अभी उनका कहना है, अपने काम में मगन सिरचन को खाने पीने की सूद नहीं रहती। जब वो अपने काम को मगन से करता है ना, लगन से करता है, ध्यान से करता है, तन्मय से करता है ना, तन्मयता से, तब खाने पीने पर भी उसका ध्यान जाता नहीं। चीक में सुतली के फंदे डालकर उसने पास पड़े सूप पर निगाह डाली। उसे खाने पीने के लिए कुछ नाश्ते में दिया तो उसने देखा क्या डाला है खाने के लिए, तो देखा तो उसमें चूरा, चूरा यानी कि पोहा और गुड़ का एक सूखा ढेला। मैंने लक्ष्य किया, मैंने ध्यान दिया, अरे सिरचन को अब खाने के लिए, नाश्ते के लिए कुछ चीजें दी हैं तो खुश है या नाराज है, उसके चेहरे समझ आता है। मैंने लक्ष्य किया, सिरचन की नाक के पास दो रेखाएं उभर आई, मतलब उसे ज्यादा वो जो नाश्ता दिया वो पसंद नहीं है। मैं दौड़कर माँ के पास गया, माँ आज सिरचन को कलेवा मतलब नाश्ता किसने दिया, सिर्फ चूरा और गुड़। माँ रसोई घर के अंदर पकवान आदि बनाने में व्यस्त थी, बोली अरे मंजली, सिरचन को बूंदिया क्यों नहीं देती? सिरचन समझ गया काकी जो है बूंदिया देना चाहती है, लेकिन मुद्दाम खुद ब खुद होकर मंजली रानी ने जो बहू है उसने दिया नहीं, इसलिए वो जब कहा अरे मंजली सिरचन को बूंदिया क्यों देती नहीं, तब उसने भी उसका अपमान करने के लिए कहा मंजली बहू का, बूंदिया मैं नहीं खाता काकी। सिरचन के मुंह में चूरा भरा हुआ था, गुड़ का ढेला सूप में एक किनारे पर पड़ा रहा अछूता। मां की बोली सुनते मंजली भाभी की भौवें तन गई। अरे मां को किसने कहा कि मैंने इसे बूंदिया दी नहीं, मां ने मुझे ऑर्डर दिया इस देने के लिए। मुट्ठी भर बूंदिया सूप में फेंक कर चली गई। मां ने कहा तो उधर उसका आदेश पालने के लिए, मां का उनका आदेश पालने के लिए वो चली गई, मुट्ठी भर बूंदिया लेकर आई और जब तो वहां पर थाली पड़ी थी, थाली में ऐसे फेंकने का प्रयास किया। सिरचन ने देखा इनने गुस्से से दिया, वो समझ गया। सिरचन ने पानी पीकर कहा, जो मुंह में चूरा वगैरह था उसके ऊपर पानी पिया और कहा बहुरानी से, मंजली बहुरानी अपने मैके से आई हुई मिठाई भी इसी तरह हाथ खोलकर बांटती है क्या? बस मैके का नाम किसी भी औरत को रास नहीं आता, पसंद नहीं आता, गुस्सा आ जाता है। बस मंजली भाभी अपने कमरे में बैठकर रोने लगी। चाची ने मां के पास जाकर कहा, मुंह लगाने से सिर पर चढ़ेगा ही, किसी के नहर, नहर यानी कि मायका, जो मायका होता है वो, किसी के नहर में ससुराल की बात क्यों करेगा वो, उसे सिर पर चढ़ा लिया है। मंजली भाभी मां की दुलारी बहू है। मां तमक कर, मतलब क्रोधित होकर थोड़ी सी गुस्से में आकर आई और सिरचन से कहा, सिरचन से, सिरचन तुम काम करने आओ, अपना काम करो, बहुओं से बतकुट्टी मतलब बात काटने की क्रिया, बहस, जो उद्देश्य का बहस जो होता है वो बदकुट्टी करने की क्या ज़रूरत? जिस चीज़ जिस चीज़ की ज़रूरत हो मुझसे कहो। सिरचन का मुँह लाल हो गया। उसने सोच लिया कि मेरा यहाँ पर अपमान किया है मंजली बहू की जो भाभी है, मंजली बहू, उसके कहने पर उसे थोड़ा गुस्सा आता है, लेकिन वो अपने गुस्से को दबा लेता है। सिरचन का मुँह लाल हो गया, उसने कोई जवाब नहीं दिया। बाँस में टके, टंगे हुए अधूरे चीख में फंदे डालने लगा। मानो पान सजाकर बाहर बैठक खाने में भेज रही थी। चुपके से पान का एक बीड़ा सिरचन को देती हुई इधर उधर देखते, देखकर बोली, सिरचन दादा, काम काज का घर है, पाँच तरह के पाँच लोग किस्म की बातें करेंगे, तुम किसी की बात पर कान मत दो। उसने कहा, ये पान ले लो सिरचन दादा। उसके ससुराल में उसे चीका और शीतलपाट ले जाना है तो उसे मालूम है सिरचन को गुस्सा आ जाता है टेढ़ी बात कहने से किसी ने। तो कहती, दादा, किसी की बात पर ध्यान मत दो, यह अलग अलग लोग हैं अलग अलग बात करेंगे, बस आप अपने काम पर लगे रहो। सिरचन ने मुस्कुराकर पान का बीड़ा मुँह में ले लिया, थोड़ा सा उसका गुस्सा कम हो गया। चाची अपने कमरे से निकल रही थी। चाची अपने कमरे निकल रही थी। सिरचन को पान खाते देखकर अवाक हो गई। सिरचन ने चाची को अपनी ओर अचरज से देखकर कहा, सिरचन के मुँह में जब पान है, पान की पीक है, तो चाची ने देखा, अरे सिरचन पान खा रहा है, इसे किसने दिया? मानून दिया होगा। तो उसे अचरज से देख रही है। तो उसने देख लिया, अरे मेरी और चाची अचरज से देख रही है, मतलब अचरज मतलब आश्चर्य से। छोटी चाची उसकी ओर घूर कर देखती है। तो सिरचन ने चाची को अपनी ओर अचरज से देख कर देखते या घूरते हुए देखकर कहा, छोटी चाची जरा अपनी डिबिया का गम कौवा जर्दा खिलाना। जो गम कौवा का सुगंधित तंबाकू जो होती है ना, उसे कहते हैं गम कौवा जर्दा खिलाना। बहुत दिन हुए तब से खाया ही नहीं। मतलब चाची कई कारणों से जली भुनी रहती थी सिरचन से। अच्छा मौका मिला था उन्हें गुस्सा उतारने का। तब उनने कहा, गुस्सा उतारने का मौका फिर नहीं मिल सकता। झनकती हुई बोली, तुम्हारी बड़ी हुई जीभ में आग लगे, घर में भी पान और जमकौवा जर्दा खाता है, खाते हो चटोर कहीं के। चाची ने टेढ़ी बात कही सिरचन को, शायद सिरचन नाराज़ हो गया। मैंने देखा और मैं बिल्कुल अवाक हो गया। मैंने सोच लिया, चटोर कहीं के, तुम्हारी बड़ी जुबान में आग लगी, ये शब्द सुने और मेरा मेरा जो कलेजा है वो धड़क उठा, हो गया सत्यानाश। उससे ऐसी टेढ़ी बात चलती नहीं और चाची ने वही कह दी। बस सिरचन की उंगलियों में सुतली के फंदे पड़े गए <clears throat> पड़ गए। मानो कुछ देर तक वो चुपचाप बैठा पान को मुँह में खुलाता रहा, फिर अचानक उठकर पिछवाड़े पीक थूक आया।
अपनी छुरी जो चीजें बनाने के लिए, जो कमड़िया बनाने के लिए यूज करता है वो, हंसिया जो भी एक हथियार है उसका, वगैरह समेट संभाल कर झोले में रखे। टंगी हुई अधूरी चीख पर एक निगाह डाली और हनहनाता हुआ आंगन से बाहर निकल गया। हनहनाता मतलब बड़बड़ाता हुआ। सातों तारे मंद पड़ गए, जितने अलग अलग ढंग से उसने जो रंगीन बनाए थे वो सब धीमे पड़ गए, मतलब रुक गए। माँ बोली, माँ समझ गई, मानो नाराज हो गई, तो माँ मानो को समझाने के लिए कहती है, जाने दे बेटी जी, छोटा मत कर मानो, मेले से मतलब जतरा से, जिसे अब यात्रा कहते हैं, <clears throat> मेले से खरीद कर भेज दूंगी। मैं सिरचन को मनाने गया। लेखक सिरचन को मनाने के लिए उनकी झोपड़ी पर चले गए। सिरचन क्या कर रहा था? लेखक ने देखा एक फटी हुई शीतल पाटी पर लेटकर कुछ सोच रहा है। मुझे देखते ही बोला, बबुआ जी अब नहीं, अब नहीं, कान पकड़ता हूं, अब नहीं। मोर मोर छापल धोती लेकर क्या करूंगा, कौन पहनेगा? ससुरी, खुद के पत्नी के बारे में कहता है, बीबी के बारे में। ससुरी खुद मरी, बेटे बेटियों को भी ले गई अपने साथ। बबुआ जी मेरी घरवाली जिंदा रहती तो मैं ऐसी दुर्दशा भोगता। ये शीतल पाटी उसी की बुनी हुई है जिस पर मैं अभी लेटा हूं ना, ये उसी की बनी, उसी की याद में है। इस शीतल पाटी को लेकर <clears throat> छूकर कहता हूं, लेकर नहीं सॉरी, इस शीतल पाटी को छूकर कहता हूं अब ये काम नहीं करूंगा। गा, <clears throat> गांव भर में तुम्हारी हवेली पर, हवेली में मेरी कदर होती थी, अब क्या, अब वहां पर अपमानित किया गया, अब क्यों आऊं? मैं चुपचाप वापस लौटा। समझ गया कलाकार के दिल में ठेस लगी है, वो नहीं आ सकता। बड़ी भाभी अधूरी चीख में रंगीन छींटे डालकर, बड़ी भाभी जो है <coughs> रंगीन छींट छींट डालकर जो झालर है वो लगाकर देखने लगी। बड़ी भाभी अधूरी चीख में रंगीन छींट का झालर लगाने लगी और डालकर देखती, लगा कर देखती है, ये भी भेजा, ये भी भेजा, भेजा मतलब अनुचित, योग्य नहीं दिखलाई पड़ता। क्यों मानो? मानो कुछ नहीं बोली बेचारी। किंतु मैं चुप नहीं रह सका। चाची और मंजली भाभी की नजर न लग जाए इसमें भी। वो सोचता है चाची और मंजली भाभी हमेशा टेढ़ी बात करती है। मानू को ससुराल पहुंचाने में मैं ही जा रहा था। स्टेशन पर सामान मिलाते समय देखा मानो बड़े जतन से अधूरी चीख को मोड़ कर लिए जा रही है अपने साथ। मन ही मन सिरचन को <clears throat> सिरचन पर गुस्सा हो गया। चाची के सुर में सुर मिलाकर कोसने को जी हुआ सिरचन को। काम चोर चटोर, मैं ऐसा सोच रहा था, मेरी बहन छोटी जो लाडली प्यारी है, वो अधूरी चीख को देखकर नाराज़ भी है, लेकिन उसे बड़े संभाल कर ले जा रही है। वो दृश्य देखकर मुझे बुरा लगा और मैं भी चाची और मंजली भाभी की तरह सिरचन को दोष देने लगा। इतने में ही गाड़ी आई, सामान चढ़ाकर मैं दरवाज़ा बंद कर रहा था कि प्लेटफॉर्म पर दौड़ते हुए सिरचन पर, प्लेटफॉर्म पर दौड़ते हुए सिरचन पर नज़र पड़ी। बबुआ जी बबुआ जी बबुआ जी, उसने दरवाजे के पास आकर पुकारा। क्या है? लेखक ने थोड़े झिड़कते हुए कहा, क्या है? मैंने खिड़की से गर्दन निकालकर झिड़की, म्हणजे दुत्कार की तरह, झिड़की के स्वर में कहा। सिरचन ने पीठ पर लदे हुए बोझ को उतारकर मेरी ओर देखा। दौड़ता हुआ आया हूँ, दरवाज़ा खोलिए, मानो दीदी कहाँ है, एक बार देखो। मैंने दरवाज़ा खोला, जैसे ही सिरचन को देखा, मानो ने कहा, सिरचन दादा। मानो इतना ही बोल सकी। खिड़की के पास खिड़की के पास खड़े होकर सिरचन ने हकलाते हुए, हकलाते हुए मतलब तोतरी जुबान जो तुतली होती है वो जुबान में कहा, ये मेरी ओर से सब चीजें दीदी, सब चीजें। शीतल पाटी, चीख, एक जोड़ी आसनी कुश की गाड़ी चल पड़ी। मानू मोहर छाप वाली धोती का दाम निकाल कर देने लगी। सिरचन ने जीप को दांत से काट कर दोनों हाथ जोड़ दिए, मतलब उसने लेने से इनकार कर दिया। नहीं दीदी नहीं, बस मेरी ओर से रहने दीजिए। मानू फूट फूट कर रो रही थी। हम उसे गलत समझ गए और उसे दोष दे रहे थे, लेकिन उसने घर जाकर भी मेरे लिए चीजें बनाई। सिरचन दादा तुम अच्छे हो, ये समझ गई और पछतावे में वो रोने लगी। मैं लेखक बंडल को खोल कर देखने लगा कि क्या क्या लाया, क्या क्या भेजा है। देखने के बाद पता चला ऐसी कारीगरी, ऐसी बारीकी, रंगन सुतलियों के फंदोन का ऐसा काम पहली बार देख रहा था, पहली बार देख रहा था। क्या बताएँ छात्रों, इस पाठ के माध्यम से पता चला है कि कोई भी कलाकार किसी जाति धर्म पंथ का नहीं होता है, उसे सब अपने होते हैं। उसकी जाति, उसका वर्ग कोई नहीं होता, वो सबका होता है, सब उसके होते हैं। बस अपनी कला पर उसे अभिमान होता है, वो स्वाभिमान के मूल्य को समझता है और उसकी रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहता है। अपनी जो कला है उसकी रक्षा करता है। यहाँ पर ये पाठ समाप्त होता है छात्रों, आप इसे बार-बार देखें। जो दोस्त हैं नौवीं दसवीं कक्षा के, उन्हें भी ये वीडियो शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज्ञानसमृद्ध दिशा चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।